Hello friends, welcome to DH classes. तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे Leprosy के बारे में। जो Leprosy के जो क्लासिफिकेशंस हैं उनको देखेंगे, प्रिवेंशंस को देखेंगे, कॉजेज़ वगैरह और साथ साथ सिम्टम्स को भी देखेंगे। पूरे ब्रीफ में पढ़ेंगे हम Leprosy के बारे में। दोस्तों जो Leprosy है इससे आपके जो d.ed के होती है उसमें भी हेल्प होगी इस वीडियो से, और साथ साथ जो DSSSB वगैरह के जो पेपर होते हैं टीचिंग के, चाहे वो नॉर्मल बी एड के हों या special education के, उन दोनों में इससे कहीं ना कहीं क्वेश्चन बनते ही हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है स्प्रेड बाय। हम ये देखते हैं कि जो Leprosy है वो फैलता किसके कारण है, किस जीव के कारण फैलता है। तो जो Leprosy है वो स्प्रेड बाय होता है एक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के कारण फैलता है। तो यहाँ पे कई बार क्वेश्चन बन जाता है कि Leprosy किसके कारण फैलता है, फंगस वगैरह या बैक्टीरिया वगैरह। तो आप बैक्टीरिया को ही सिलेक्ट करेंगे और इस बैक्टीरिया का नाम होता है Mycobacterium leprae. Spread through respiratory tract infections. जो ये Leprosy है ये जो इंसान का रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है उसके कारण एक व्यक्ति के पूरे शरीर में फैल जाता है। उसके बाद है अफेक्ट्स। तो जो ये Leprosy है ये अफेक्ट करता है हमारी स्किन को और साथ साथ नर्व्स को भी। और जो Leprosy है ये काफ़ी धीरे धीरे एक इंसान की बॉडी में जाने के कई सालों बाद जाके अपना जो इफ़ेक्ट्स दिखाने लगता है, और ये काफ़ी धीरे वेरी स्लोली इफ़ेक्ट्स दिखाते हैं एक इंसान के अंदर। और लगभग ये चार साल के अंदर इसके सिम्टम्स वगैरह शो होते हैं। और खाली इंडिया के अंदर ही लगभग चालीस लाख लोग Leprosy से ग्रस्त हैं या पीड़ित हैं। अब देखते हैं characteristics of leprosy. Characteristics are seen at differently at different stages known as. जो Leprosy के जो सिम्टम्स है या करेक्टरिस्टिक्स हैं वो हर अलग अलग स्टेज पे अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाते हैं। तो बेसिकली इसकी तीन स्टेजेस में ये डिवाइडेड है। तो पहली स्टेज है इसकी, उसमें हम देखेंगे प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। प्राइम प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक्स में भी उसके अंदर दो हैं। पहला है स्पॉट्स ऑन the skin और उसके बाद जो सेकंड होता है वो होता है सेंसेशन का। तो जो spots spots on the skin मतलब एक इंसान की जो त्वचा होती है, स्किन होती है, उसके ऊपर स्पॉट्स मतलब धब्बे पड़ जाते हैं। Having different colours from the skin. और जो ये धब्बे होते हैं या स्पॉट्स कह लो या पैचेस वगैरह, इनका कलर जो होता है वो नॉर्मल स्किन से अलग कलर के होते हैं। साथ साथ प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर इसके अंदर नो इचिंग और नो बर्निंग सेंसेशन होती है, मतलब ना ही इसमें खुजा वगैरह मचती है और ना ही इसमें जलन सी महसूस होती है इंसान को। अब हम देखते लेते हैं सेंसेशन में। सेंसेशन मतलब कि कोई भी इंसान की जो स्किन की सेंसिटिविटी होती है वो किस तरीके की हो जाती है जहाँ पे कि इंसान के पैचेस वगैरह पड़ गए हों। तो स्टार्टिंग में तो नॉर्मल सेंसेशन होती है, पर धीरे धीरे होके आगे चल के उसी पॉइंट में या उसी एरिया में जहाँ पे आपके इफ़ेक्टेड हो रखा है, अफेक्ट हो रखी है स्किन, उसके अंदर जो सेंसेशन है वो कम हो जाती है और आखिरकार नो सेंसेशन हो जाती है।
फिर है secondary characteristics, no sensation arms और लेग्स में, मतलब कि जो हमारी हाथ और पैर होते हैं उनकी धीरे धीरे करके इंसान की नो सेंसेशन हो जाती है, वहाँ पे कोई सेंसेशन फील नहीं होती इंसान को। और साथ साथ जो लेग्स और आर्म्स है वो becomes weak and develops deformative, मतलब हमारे हाथ पैर कमज़ोर पड़ जाते हैं और उनके अंदर डिफॉर्मेटिव आ जाती है। यहाँ पे लिम्स है L I M B S, जो लोअर लिम्स होते हैं हमारे वो बेंट फॉरवर्ड, मतलब हमारे जो पैर होते हैं वो आगे की तरफ झुक जाते हैं। उसके बाद है pain and swelling in nerves, जो हमारी जो नर्व्स होती हैं, नसें होती हैं, उनमें दर्द होता है और साथ साथ सूजन भी आ जाती है हमारी नसों के अंदर। और जो ये स्वेलिंग आती है नर्व्स के अंदर ये विजिबल होता है अपर सरफेस के, मतलब जो स्किन से आप के ऊपर से आप देख के बता सकते हो कि हाँ भाई इसकी स्किन जो नर्व्स वगैरह है वो सूजी हुई हैं। फिर अब हम इसकी एडवांस साइंस देख लेते हैं, एडवांस कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं जो कि इसकी थर्ड स्टेज की है। उसके अंदर है जो upper layer of skin become reddish, जो त्वचा का ऊपरी भाव होता है वो लाल रंग का हो जाता है, रेडिश हो जाता है। साथ साथ जो आईब्रोज होती हैं वह वैनिश वैनिश हो जाती है, मतलब कि जो आईब्रोज है एक इंसान की वो धीरे धीरे करके टाइम के साथ बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है Leprosy वालों की। फिर edges of ear becomes red, जो कान का जो बाहर का आउटर हो, पार्ट होता है वो रेड कलर का हो जाता है। लेस और no tactile sensation, tactile sensation धीरे धीरे करके घटती जाती है और अंत में नो टैक्टाइल सेंसेशन हो जाती है। Painless wounds on the legs, जो हमारी टांगे वगैरह होती है उसके अंदर पेनलेस वाउंड्स, पेनलेस मतलब कि वहाँ पे आपके घाव होंगे पर उन घावों के अंदर आपके दर्द नहीं होगा। आपने देखा होगा जो नॉर्मल अगर आपको कहीं पे घाव या चोट वगैरह लगती है तो उसके अंदर आपको दर्द होता है, पर जो Leprosy के जो घाव होते हैं उसमें पेनलेस हो जाता है क्योंकि उनकी सेंसिटिविटी बिल्कुल ही घट जाती है, ज़ीरो हो जाती है उस पार्ट की। फिर जो हमारा लास्ट लास्ट पॉइंट है वो है नोज़ डिफॉर्मेटिव, जो हमारा नोक हो, नाक होता है उसके अंदर भी डिफॉर्मेटिव आ जाता है, मतलब उसका भी स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। Nose size size slowly gets constricted, जो नोज़ का जो एक्चुअल साइज़ होता है वो उससे धीरे धीरे करके घट जाता है नोज़ का। क्लासिफिकेशन ऑफ Leprosy, Leprosy को किस किस पार्ट में डिवाइड कर रखा है, तो इसमें जो हम बेसिकली ब्रीफ में नहीं देखेंगे, इसके अंदर खाली पॉइंट्स देख लेते हैं, जो जो कि इसमें क्वेश्चंस बनते हैं वो इसमें खाली आपको पॉइंट्स में ही पूछेंगे कि किसने क्या कहा था, और ये भी रेयरली है कि यहाँ से कोई क्वेश्चन आ जाए, पर फिर भी हम एक बार देख लेते हैं। पहला एटी मैड्रिड ने कहा था 1953 में, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करा था, लेप्रोमेटस और दूसरा था ट्यूब्रॉइड टाइप। सेकंड है इंडियन लेप्रोलोजिस्ट एसोसिएशन क्लासिफिकेशन 1995 में, तो इसमें था एक तो लेप्रोमेटस था, दूसरा ट्यूबरक्लॉइड था, फिर उसके बाद था फिर है मैक्यूलोन एस्थेटिक, फिर उसके बाद लास्ट था इंटरटर्मिनेट। फिर उसके बाद हम देखते हैं जॉपलिन्स और रिडली ने 1996 में कहा था हिस्टॉइड टाइप, ऑक्यूलर और लास्ट था बॉर्डर लाइन।
फिर उसके बाद अर्ली इंटरवेंशन देख लेते हैं कि Leprosy के अंदर आपको क्या करना चाहिए। अर्ली इंटरवेंशन कर रहे हो तो आप अर्ली इंटरवेंशन के इसमें हम दो पार्ट बना रहे हैं। ये पहला पार्ट है और आगे चल के आपको इसका सेकंड पार्ट भी देखने को मिलेगा इसी वीडियो में। तो इसमें है, पहला है check whether the sensational feeling increases और डिक्रीजेज। पहले हम चेक करेंगे कि जो सेंसेशन है एक इंसान की जहाँ पे वाउंड वगैरह है, Leprosy के सिम्टम्स दिख रहे हैं उस पार्ट में, कि इंक्रीज़ हो रही है या डिक्रीज़ कर रही है। फॉर दिस, इसके लिए हम कुछ एक्टिविटी करेंगे। तो हम करेंगे we must touch the spot with a pointed needle. जहाँ पे भी आपको स्पॉट दिखेंगे, वो Leprosy के वो सिम्टम्स वगैरह दिखेंगे जिस एरिया में या स्किन के, तो वहाँ पे हम एक पॉइंटेड नीडल लेंगे, एक पॉइंटेड सुई लेंगे, उसमें टच करेंगे। The child can the child can tell without seeing which part is touched. तो जो चाइल्ड होगा या व्यक्ति होगा उसकी हम आंखों में पट्टी बांध देंगे, आंखें बंद करवा लेंगे और उसको बताना होगा कि कहाँ किस पॉइंट पे हमने नीडल से टच करा है। If not the sensation can be checked by piercing the skin with the help of sterilised needle. अगर बच्चा वो नहीं बता पाता है कि किस तरीके से किस पॉइंट पे हमने टच करा है, तो उसके बाद हमारा सेकंड स्टेप होगा कि हम उसे पियरिस पियर्सिंग कर दें, मतलब उसके अंदर सुई वगैरह डाल के उसको पूछे कि अब उसे आ, कुछ पता सेंसेशन हो रही है या नहीं हो रही। और एक बात का हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि जो नीडल होगी वो स्टेरिलाइज्ड होगी पहले से ही। उसके बाद the child is asked to keep his finger straight. उसे मतलब बच्चा कहे, उस बच्चे को कहा जाएगा कि आप अपनी उंगली को स्ट्रेट रखें। If he can't do so then this is chance of leprosy. अगर उसके बाद जो हमने पहली एक्टिविटी करी थी कि पॉइंटेड नीडल से एक्ट, फिर उसके बाद हम उस बच्चे को सेकंड पार्ट में कहें कि अपनी उंगलियों को सीधी रखो। अगर बच्चा सीधी अपनी उंगलियां नहीं कर पाता है तो यहाँ पे Leprosy के चांस है। The child is asked to touch the base of the little finger with the thumb. If not, there may be leprosy or muscle weakness. फिर उसके बाद बच्चे से कहा जाएगा कि जो अपना अंगूठा है उससे जो लिटिल फिंगर होती है हमारी सबसे छोटी उंगली, उसका जो बेस होता है, मतलब सबसे निचला भाग, उसको टच करे। अगर बच्चा वो नहीं कर पाता तो वहाँ पे Leprosy के चांस है या फिर बच्चे की मसल्स जो है हैंड की वो वीक हैं। और हम टेस्ट करने के लिए हम जो बच्चे की स्किन है ध्यान रखेंगे, जहाँ जिस एरिया में सेंसेशन नहीं हो रही बच्चे को, उसी पार्ट से हम स्किन का थोड़ा सा पार्ट लेंगे और उसे माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे कि उसके अंदर माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री हमें दिख रहा है या नहीं दिख रहा। अगर दिख रहा है तो वो कंफर्म हो जाएगा कि Leprosy है उस बच्चे को। फिर उसके बाद कुछ बेसिक सिम्टम्स देख लेते हैं Leprosy के क्या है। जो बच्चों की आइज़ होती है वो रेड आइज़ हो जाती है, आंखों के अंदर दर्द होता है, चेस्ट छाती में दर्द होता है, फिंगर्स में पेन होता है, उंगलियों में पेन होता है, स्वेलिंग इन नेक जो हमारी गर्दन हो जाती होती है उसके अंदर सूजन होती है, swelling in throat and lungs जो हमारा गला और फेफड़े होते हैं उनके अंदर स्वेलिंग देखने को मिलती है और इसके अंदर कई बार कॉम्प्लिकेशन के कारण व्यक्ति की मौत भी हो जाती है।
एंड अर्ली इंटरवेंशन, इसका सेकंड पार्ट, जैसे कि हमने बात करा था कि अर्ली इंटरवेंशन का सेकंड पार्ट है तो उसे देख लेते हैं। मेडिकल ट्रीटमेंट, तो अर्ली इंटरवेंशन हम मेडिकल ट्रीटमेंट के थ्रू कैसे कर सकते हैं। Take leprosy affected person to health worker, जो Leprosy से अफेक्टेड पर्सन है उसको हम हेल्थ वर्कर मतलब डॉक्टर वगैरह के पास लेके जाएँ, उसका स्टार्ट ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट को स्टार्ट करें और साथ साथ जो उसकी फैमिली है और वो जो व्यक्ति है खुद उसे हम थोड़ा एंकरेज करें। उसके बाद है provide support and guidance to the individual as per needs. जो व्यक्ति है उसको हम सपोर्ट दे, जैसे भी फाइनेंशियल वगैरह उसको सपोर्ट दे और या फिर उसे और किसी चीज़ की आवश्यकता हो तो उस तरीके से सपोर्ट दे और साथ साथ उसे गाइडेंस भी दे जिससे कि वो ठीक हो जाए जल्द से जल्द। फिर उसके बाद है casualty treatment, prevent the patient from being handicapped और ब्लाइंड। जो व्यक्ति है उसको प्रिवेंट करे या बचाएँ उसे जिससे कि वो हैंडीकैप्ड या डिसेबल्ड ना हो जाए या फिर ब्लाइंड अंधा ना हो जाए। By treatment the leprosy can be cured. सबसे बड़ी बात जो Leprosy है वो ट्रीटमेंट से ठीक हो जाती है तो उसका पूरा इलाज कराएँ। As it can be cured with medicine, दवाइयों वगैरह से जिस इस से Leprosy ठीक हो जाती है तो इस वजह से उसका पूरा इलाज कराएँ। By distribution of free medical medicine under national leprosy control programme, तो इस जो हमारी सरकार है भारत सरकार, उसका एक प्रोग्राम है national leprosy cured programme control programme, तो उसके थ्रू जो मेडिसिन्स वगैरह हैं लोगों को वो बंटवाएं। फिर नेक्स्ट हेडिंग है हमारा प्रिवेंशन ऑफ डिफॉर्मेटिव। जो डिफॉर्मेटिव हो जाता है इंसान के अंदर उससे बचाव करवाएं। Full body exercise can prevent deformatives. अगर हम फुल बॉडी एक्सरसाइज वगैरह करवाते हैं करते हैं तो उससे हमारी जो डिफॉर्मेटिव हो जाती है उससे हम बच सकते हैं। We should prevent sore burning sensation and infection in initial stage. जो इनिशियल स्टेज में अगर हमें इन्फेक्शन वगैरह या फिर बर्निंग सेंसेशन वगैरह फील होने लग जाती है तो हमें तभी जाकर डॉक्टर से चेकअप करवा लेना चाहिए, इससे पहले कि देर होए। Providing shoes and gloves on both the hands while working, यहाँ पे वियरिंग कर सकते हैं हम प्रोवाइडिंग के बजाय। जब आप काम कर रहे हो कहीं पे भी बाहर तो आप अपने शूज़ वगैरह पहने प्रॉपर और साथ में ग्लव्स का भी इस्तेमाल करें तो काफ़ी अच्छी बात होगी। नेक्स्ट है special tools should be made to prevent deformative according to work and needs of the patient. जो पेशेंट है उसके अकॉर्डिंग टूल्स वगैरह स्पेशल टूल्स बनाए जिससे कि उसको हेल्प हो। Eye should be kept clean, आंखें हमेशा साफ रखे। Eye exercise should be done, जो आंखों की एक्सरसाइज वगैरह होती है वो रेगुलरली करें। Bandages with antibiotic should be used on prevention from infection. जो बैंडेजेस होती है जिसके अंदर एंटीबायोटिक लगाओ वो बैंडेजेस यूज़ करें और जो जहाँ पे घाव वगैरह है जख्म वगैरह वहाँ पे जो बैंडेजेस है एंटीबायोटिक वाली उन्हें यूज़ करें।
फिर उसके बाद सोशल रिहेबिलिटेशन। सोशल रिहेबिलिटेशन कैसे करें हम वो देख लेते हैं। Leprosy person should be included in social gatherings. जो Leprosy से ग्रस्त व्यक्ति है उसे सोशल गैदरिंग वगैरह में इंक्लूड करें अपना, उसे कट ना कर दे बिल्कुल कि भाई उसे इग्नोर मार दे। By this they get encouragement and respect. तो इससे क्या होगा, जो Leprosy से व्यक्ति है जिसे वो एंकरेजमेंट होगी और साथ साथ उसे रिस्पेक्ट भी मिलेगी। एंड डेवलप विल पावर, उसके अंदर विल पावर आएगी जिससे कि वो सोसाइटी में एडजस्टमेंट कर सकेगा। फिर हम प्रिवेंशन, Leprosy से कैसे प्रिवेंशन कर सकते हैं। स्प्रेड Leprosy के बारे में अवेयरनेस बताए कि उसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं, ताकि लोग बाग अर्ली स्टेज पे किसी को हो तो डिटेक्ट होके वो ट्रीटमेंट करवा सकती है, या फिर ग्लव्स वगैरह शूज़ वगैरह पहन के काम करे। तो इस तरीके से अवेयरनेस फैलाए Leprosy के बारे में पूरा। Give positive suggestion about unnecessary fear about leprosy. जो Leprosy के बारे में काफ़ी ज़्यादा मिथ्स वगैरह भी हैं तो उन मिथ्स को बस्ट करें, मिथ्स को बताएं असलियत क्या है लोगों को और मिथ्स क्या है इसके बारे में बताएं लोगों को। Tell people that it is corrected या क्योर्ड थ्रू ट्रीटमेंट। लोगों को बताओ कि जो Leprosy है वो बीमारी ठीक हो सकती है या उससे आप बच सकते हैं ट्रीटमेंट के through. Give attention towards testing and diagnosis. जो लोगों का, जो लोग टेस्ट नहीं करवाते Leprosy वगैरह, तो इस वजह से अवेयरनेस फैलाओ कि लोग बाग टेस्टिंग करवाएं और जिससे डायग्नोसिस हो सके। Organise checkup camps for leprosy. Schools के अंदर, फेयर्स वगैरह के अंदर Leprosy के, के चेकअप के कैंप्स वगैरह लगाए, जिससे कि हमें और लोगों को भी पता चल सके किसको Leprosy है या नहीं है, और उसके बाद ट्रीटमेंट वगैरह करवा सके वो अपना चल के। Leprosy spread through respiratory tract, so we must use separate towels, handkerchiefs, pillows वगैरह। जैसे कि हमें पता है Leprosy रेस्पिरेटरी ट्रैक के थ्रू फैलती है, तो इस वजह से हम अलग-अलग अपना सेपरेट टावल्स वगैरह यूज़ करें, हैंकी अलग यूज़ करें, पिलो वगैरह यूज़ करें और ऐसे खुले में छींक वगैरह ना मारें। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो ख़त्म होती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए। थैंक यू दोस्तों।